अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी जो आपको बहुत अच्छी लगने वाली है और बहुत जल्दी झटपट से बन जाती है, और वो भी हम बनाएंगे अपनी बची हुई इडली से। अक्सर हमारे घर में इडली बच जाती है तो हम उसको फेंक देते हैं या कुछ और कर लेते हैं, लेकिन आज हम बनाने वाले हैं चिली इडली। तो ये खाने में बहुत ज़बरदस्त लगती है। तो यहाँ पर मैंने ली है 12 इडली। हमने इसे कट कर लेना है। आप जिस भी शेप में चाहें उसमें कट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे क्यूब्स में कट कर लिया है। हमें करनी है इसकी कोटिंग, जिससे इसमें क्रिस्पीनेस आ जाएगी। तो इसके लिए मैं लूँगी 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और 2 टेबल स्पून ही मैं लूँगी ऑल पर्पस फ्लावर और 1 टेबल स्पून मैं इसमें डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे इसमें कलर बहुत अच्छा आएगा और थोड़ा सा तीखापन भी आ जाएगा। वैसे इसमें ज़्यादा तीखापन होता नहीं है, बट ये देखने में कलरफुल अच्छा लगता है। हम इसमें डालेंगे हाफ कप पानी और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे एक लिक्विडी पेस्ट में। साथ ही साथ हमने ऑयल भी अपना गरम कर लिया है, तो हम साथ में ही एक पीस लेंगे और इसके अंदर डिप करने के बाद में हम कढ़ाई के अंदर सभी पीसेस को डाल देंगे और हमें इसे क्रिस्पी होने तक कुक करना है। इडली को फ्राई करते टाइम आपको एक बात याद रखनी है, जब आपकी इडली फ्रिज से निकालें तब आपको डायरेक्ट फ्राई नहीं करनी है। पहले आपको रूम टेम्परेचर पर जब इडली आ जाती है तब आपको फ्राई करनी है, नहीं तो इडली सारा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेती है। आप देख सकते हैं हमारी इडली पर कितना अच्छा कलर आ गया है और कितनी अच्छे से ये कोट हो चुकी हैं और ये बहुत क्रिस्पी हो गई हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। और आप अक्सर सोचते होंगे कि हम क्या करें बची हुई इडली का, लेकिन आप इस तरह से अगर बनाएंगे तो आपको बहुत अच्छी लगने वाली है। अब इसी के थोड़े से ऑयल में मैं डालूंगी 1 टेबल स्पून कटा हुआ लहसुन, 1 टेबल स्पून ग्रेट किया हुआ अदरक और 4 से 5 हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्च। हमने इसे 1 मिनट के लिए सौते करना है जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। अब हम इसमें डालेंगे 1 मीडियम साइज़ की प्याज, मैंने इन्हें क्यूब्स में कट कर लिया है। और एक मैं लूँगी शिमला मिर्च, मैंने इसे भी क्यूब्स में कट कर लिया है। अगर आपके पास में रेड येलो शिमला मिर्च है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमने इसमें डालनी है सॉसेस। तो सॉसेस में मैं डालूँगी 1 टेबल स्पून विनेगर, 2 टेबल स्पून मैं डालूँगी सोया सॉस। अगर आपके पास में डार्क सोया सॉस है तो आप इसका 1 टेबल स्पून डालें। 2 टेबल स्पून मैं डालूँगी रेड चिली सॉस और 3 to 4 table spoon मैं डालूँगी इसमें टमाटो सॉस। हमने इस सॉस को 1 मिनट तक के लिए कुक करना है।
हमारी सॉस कुक हो गई है, तो अब मैं इसमें डाल दूँगी हाफ कप पानी, जिससे हमारी सॉस सॉफ्ट हो जाएगी। इस सॉस को थिक करने के लिए मैं बनाऊंगी कॉर्नफ्लावर का एक मिक्सचर। तो इसके लिए मैंने लेना है 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर और हाफ कप हम लेंगे पानी। हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद में हमने इसे सॉस के अंदर डाल देना है। आप देखेंगे डालते ही हमारी सॉस बहुत अच्छे से थिक होना स्टार्ट कर देती है, जिससे हमारी सॉस में एक मार्केट जैसा थिकनेस आ जाती है। हमने इसे हाफ मिनट कुक करना है। आप देखेंगे जब हमारी सॉस थिक हो जाती है तो अपनी फ्राई की हुई इडली हमने इसके अंदर डाल देनी है और हमने इसे 2 मिनट तक लो फ्लेम पर कुक करना है, जिससे इडली के अंदर सॉसेस का टेस्ट चला जाए और वो बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो जाए। इडली में भी मैंने नमक डाला था, सॉसेस में भी नमक होता है। अगर आपको लगता है कि अगर इसमें नमक कम है तो आप इस टाइम पे नमक ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर मैं डालूँगी 1 टेबल स्पून वाइट तिल, सफ़ेद तिल। अगर आपके पास में नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो अब आप जब भी कभी इडली बनाएं और आपकी इडली बच जाए तो आप इस रेसिपी को फॉलो करके इस तरह से इडली बना सकते हैं और अपने घर में बहुत अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। तो जल्दी से बनाएं और सबको खिलाएं और कमेंट बॉक्स में आके मुझे बताना बिल्कुल भी नहीं भूलें कि आपको कैसी लगी। तो जल्दी से मिलेंगे एक नई और बहुत इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, खूब सारा ख्याल रखें। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।